तो हाय गाइस, हम आ गए हैं वापस फिर से एक और अमेजिंग से वीडियो के साथ। तो गाइस आप देख सकते हो आज हमारे पास क्या है, तो बताने की जरूरत नहीं है, मुझे लग रहा है सबको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा गाइस, ये इतना ऑब्वियस और गजब का beyblade है। तो यस गाइस, हम बात करने जा रहे हैं Hello Kitty की। तो यस गाइस, फाइनली अपने पास ये beyblade का Hello Kitty वाला वर्जन आ गया है। तो इसका हम लोग करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और गाइस काफी ज्यादा मजा आने वाला है, तो हमारे साथ बने रहिए और गाइस करिए इस चैनल को फटाक से सब्सक्राइब। तो यस गाइस, इससे पहले हम इस पर डिटेल में बात करें, मैं इसको फटाक से खोल लेता हूं और तब तक आपका काम क्या है, आपका काम है गाइस इस Hello Kitty के रेड कलर को अच्छे से देखना और बताना है कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो ऐसा ही है सब्सक्राइब बटन दबा दो फटाक से। तो यस गाइस दबा देना। चलो अब इसको फटाक से खोलते हैं। तो हाय गाइस, हमने अनबॉक्स कर लिया है अपना astral hello kitty और गाइस बहुत ही शानदार लग रहा है। सच बोलूं तो यार one of the best looking DB Beyblade या बीयू beyblade है और उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं। ऑब्वियसली अल्टीमेट वेलकरी गोल्डन वाला बहुत गजब का था, बट गाइस ये भी कुछ कम नहीं है। भले ये गोल्ड वर्जन नहीं है बट ये बहुत गजब का लग रहा है। तो यस गाइस, काफी ज्यादा अमेजिंग लगा मुझे तो ये, और मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था। मैं भी बताऊंगा आपको पार्ट बाई पार्ट की क्या है क्या नहीं है। तो पहले दो चीजों की बात कर लेते हैं। तो यस गाइस, स्टिकर्स मैंने लगा दिए, फिर भी आप देख सकते हो यहाँ पे दो स्टिकर बचे हुए हैं। तो शायद ये छोटा वाला स्टिकर शायद ड्राइवर के लिए हो कि ड्राइवर पे आप किटी का स्टिकर भी लगा सकते हो अगर आप लगाना चाहो। और गाइस दूसरा ये पूरा है astral hello kitty का पूरा beyblade स्टिकर दिया गया है, जो पता नहीं कहाँ पे लगाना है, देखेंगे कहाँ लगाएंगे, मे बी हम लोग लॉन्चर वगैरह पे लगा लें। तो अभी कुछ आइडिया नहीं है कि उसको कहाँ लगाने का प्लान होगा, क्या कैसे करेंगे, वो तो बात की बात है, देखा जाएगा। लेकिन गाइस ये दो स्टिकर दिए गए हैं जो कि काफी अच्छी बात है मेरे हिसाब से, तो ये अच्छा है काफी गाइस, नाइस। और गाइस उसके साथ हमें ये टूल मिलता है। तो ये टूल गाइस बेसिकली इसलिए दिया गया है क्योंकि आप स्पिन चेंज कर सको beyblade का, क्योंकि गाइस ये एस्ट्रल लेयर के साथ आता है और ये डीबी को डुअल स्पिन है, क्योंकि गाइस ये बे एस्ट्रल लेयर के साथ आता है तो इसलिए उन्होंने डुअल स्पिन की डीबी कोर दी है। तो गाइस उस वजह से ये टूल दिया हुआ है जिससे हम इसकी स्पिन चेंज कर सके। तो ये काफी गजब की बात है कि टूल देता है टकारा टॉमी, ये अच्छी बात है। और गाइस आपके कंपेरिजन के लिए दिखा दूं, ये रहा अपना astral spriggan जो कि काफी सिमिलर है, वैसे इस पर भी आएंगे तो इसको भी साइड में कर देते हैं। तो गाइस मैं फटाक से आपको इसके सारे पार्ट्स दिखा देता हूँ यहाँ पे हमें क्या क्या मिलता है। तो चलो खोलते हैं बे को फटाक से गाइस। तो गाइस यहाँ पे हमें सबसे पहले एस्ट्रल की लेयर मिलती है जो कि काफ़ी गजब की है और मुझे कलर स्कीम अच्छा लगा, पर्सनली मुझे अच्छा लगा, कुछ नया नहीं है बट हाँ कलर स्कीम अच्छी है। और गाइस उसके बाद ये डीबी कोर है और इसकी जितनी तारीफ करो उतना कम है गाइस, क्योंकि ये जो डीबी कोर पे गाइस पेंट है, ये पेंट बहुत सुंदर है गाइस, कसम से ये इतना प्रीमियम फील देता है कि देख के मजा आ जाता है। यस गाइस, मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था इतना अच्छा कलर स्कीम और पेंट निकल के आएगा। ये एकदम प्रीमियम जो फील है वो बहुत सॉलिड है गाइस, क्या बात है, मजा आ जाता है गाइस। और गाइस पता नहीं क्यों मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। तो गाइस आप ध्यान से देखो, इस पे ब्लैक कलर से कुछ इंग्रेविंग करके लिखा गया है C twenty two Sanrio L. तो यस गाइस ये सैनरियो का कुछ कॉपीराइट है, मुझे नहीं पता ये सैनरियो कौन सा ब्रांड है, हो सकता है Hello Kitty की कोई फ्रेंचाइज हो या टकारा टॉमी की, मुझे नहीं पता। गाइस पहली बार मैंने किसी डीबी कोर में ऐसी इंग्रेविंग देखी है, ये लिखा हुआ देखा है। तो यस ये डीबी कोर स्पेशल बनती है इस वजह से। तो यस गाइस इस रीजन की वजह से ऑब्वियसली ये डीबी कोर स्पेशल है और ये डुअल स्पिन डीबी कोर है। तो यस गाइस स्प्रिगन के अलावा ये ऐसी डीबी कोर है इकलौती जो डुअल स्पिन कर सकती है, स्प्रिगन भी कर सकता है, बट हाँ स्प्रिगन के अलावा ये इकलौती ऐसी है। और गाइस इसका जो कलर स्कीम है ये बहुत शानदार है, ये देख के तो मुझे मजा आ गया, मैं तो फिदा हो गया गाइस इस डीबी कोर पे। और गाइस इसके बाद हमें यहाँ पे जीरो आर्मर मिलता है जो कि ठीक है, अच्छा है, पहले भी देख रखा है तो कुछ नया है नहीं इधर पे, काफी अच्छी बात है। और गाइस उसके बाद हमें यहाँ पे ओवर डिस्क मिलता है जो कि गोल्डन पेंटेड है, तो काफी सुंदर लगती है, काफी गजब की है। बस बुरी बात है कि हमको एक ही स्टार वाली मिली तो वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है, बट कोई नहीं, वो तो चलता रहता है गाइस। इसके बाद गाइस हमें यहाँ पे मिलता है ये रिवॉल्व डैश। तो फाइनली रिवॉल्व का डैश वर्जन आ गया है। वैसे और अच्छा ड्राइवर ही लोग दे सकते थे, बट कोई नहीं, रिवॉल्व डैश भी बुरा नहीं है गाइस। और गाइस मुझे लगता है ये रिवॉल्व डैश इन्होंने इसलिए दिया है क्योंकि अगर आप astral Hello Kitty को रिवर्स स्पिन में यूज करोगे गाइस, और ये stamina type का ड्राइवर है, रिवर्स स्पिन में इसके पास गाइस रबर होती है इधर साइड पे, रिवर्स साइड पे, तो यस गाइस रिवर्स स्पिन में ये अच्छा स्पिन स्टील करके stamina type फैफनीर जैसा परफॉर्मेंस दे सकता है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप लोग डिसाइड करना कि ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो गाइस फटाक से इसके पार्ट्स का एस्ट्रल के पार्ट से भी कंपैरिजन कर देते हैं। तो फटाक से मैं एस्ट्रल को डिसमेंटल कर देता हूँ। तो ये रहा ड्राइवर, ये रही डिस्क। तो गाइस हमने अपना एस्ट्रल डिसमेंटल कर दिया है और एस्ट्रल में हमें क्वाट्रो मिलता है जिसमें कि चार मोड आते हैं। तो यस ये क्वाट्रो है। और यहाँ पे गाइस हमें उसकी जगह मिलता है रिवॉल्व डैश। तो क्वाट्रो का हाइट थोड़ा सा ज़्यादा, इसका हाइट कम है, बट कोई बात नहीं, चलता है। बट गाइस अच्छी बात यह है कि जो एस्ट्रल के साथ हमको ड्राइवर मिलता है वो एक क्वाट्रो है और वो डैश ड्राइवर नहीं है। गाइस यहाँ पे जो हमें रिवॉल्व मिलता है ये एक डैश ड्राइवर है, तो स्प्रिंग टाइट है, तो बस्ट होने का चांस बहुत कम होता है। एस्ट्रल के टीथ अच्छे नहीं थे, तो अभी चेक करेंगे इसके टीथ अच्छे हैं कि नहीं है। तो अगर गाइस इसके टीथ अगर एस्ट्रल जैसे भी हैं तो ये डैश ड्राइवर होने की वजह से बर्स्ट होने का चांस ही काफी कम कर देता है, तो ये एक अच्छी बात है। तो ओवरऑल मैं सेटिस्फाइड हूँ रिवॉल्व डैश से। ऑब्वियसली इससे अच्छा ड्राइवर दे सकते थे, बट चलता है, कोई बात नहीं गाइस। अब गाइस ओवर की बात करते हैं तो मेरे पास एस्ट्रल है टू स्टार ओवर के साथ, और गाइस ये मुझे मिली है केवल एक स्टार ओवर, कोई बात नहीं, चलता है, बट ये गोल्डन ओवर है तो ये एक अच्छी बात है इसके साथ। तो यस गाइस ये एक नया एडिशन है, कोई बात नहीं, पेंटेड डिस्क है, अच्छी है। और गाइस आर्मर में कोई डिफरेंस नहीं है, बस ये एस्ट्रल के साथ हमें आर्मर के स्टिकर्स मिले थे जो कि मेरे अब निकल गए हैं लगभग लगभग। और गाइस इसमें हमें कोई स्टिकर नहीं मिलता है, आर्मर सेम ही जीरो आर्मर देखने को मिलता है। अब गाइस डीबी कोर की बात करें तो ये रहा स्प्रिगन का डीबी कोर और ये रहा गाइस Hello Kitty का डीबी कोर। तो दोनों ही शानदार डीबी कोर हैं, दोनों ही गजब के हैं गाइस। और इसका ये जो डीबी कोर एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल से बना, जो कि काफी अच्छी बात है। ये पूरा सॉलिड है, ज्यादातर डीबी कोर हमें सॉलिड ही देखने को मिलते हैं। मुझे नहीं पता इसके अलावा कोई ट्रांसपेरेंट डीबी कोर आता है कि नहीं आता, शायद यही इकलौता हो, पता नहीं गाइस, बट ये बहुत गजब का दिखता है, दोनों ही डुअल स्पिन है गाइस। तो यस गाइस ओवरऑल इसका पेंट और लुक काफी ज्यादा अच्छा है, मुझे तो स्प्रिगन से ज्यादा इसका डीबी कोर का लुक अच्छा लगा। तो यस गाइस डीबी कोर काफी अच्छा है। अब गाइस लेयर पे बात आते हैं तो लेयर बेसिकली सेम ही है, अंतर सिर्फ गाइस इतना ही है कि इन लेयर्स में कलर्स डिफरेंट हैं और पता नहीं क्यों एस्ट्रल पुराना हो गया, इस वजह से इसका कलर स्कीम मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बाकी आप लोग कमेंट्स में बताना गाइस कि आपको ये अच्छा लग रहा है या ये। तो गाइस फटाक से इसको असेंबल कर लेते हैं, फिर देखते हैं इन कौन से वाले के ज़्यादा टीथ अच्छे हैं गाइस। तो यस गाइस ये हम लोग देखेंगे। तो चलो असेंबल कर लेते हैं फटाक से। तो गाइस इसके टीथ काफ़ी अच्छे फील हुए मुझे, हो सकता है डैश ड्राइवर का कमाल हो तो वो भी अभी चेक कर लेंगे गाइस। और ये गया गाइस अपना एस्ट्रल लग गया। तो एस्ट्रल के ऑब्वियसली टीथ थोड़े से ढीले फील होते हैं, बट हो सकता है क्वार्टरो की वजह से हो। तो गाइस मैं टेस्ट के लिए क्या करता हूँ, क्वार्टरो निकाल लेता हूँ, इसका ड्राइवर निकाल लेता हूँ। अब मैं क्वार्टरो ही दोनों में यूज़ करके देखूंगा कि दोनों के टीथ कैसे फील होते हैं। तो पहले एस्ट्रल स्प्रिगन में ट्राई करते हैं गाइस। स्प्रिगन के टीथ वैसे जैसे हैं वैसे ही एवरेज फील हो रहे हैं, कोई बहुत गजब के नहीं लग रहे हैं। अब इसके गाइस ट्राई करते हैं। और सच बोलूँ तो गाइस इसके भी टीथ सेम ही है मुझे लग रहा है। वो हम लोग डैश ड्राइवर यूज़ कर रहे थे तो इसलिए काफ़ी अच्छा फीलिंग आ रहा था। तो यस गाइस Hello Kitty और स्प्रिगन के टीथ सेम ही है। मुझे लगा था गाइस इसके टीथ बेटर होंगे, बट वो डैश ड्राइवर की वजह से ऐसा फील आ रहा था कि बेटर है, बट है स्प्रिगन जैसे ही। तो यस गाइस जो डैश ड्राइवर इसमें दे दिया वो अच्छी बात है। तो यस गाइस ये बर्स्ट नहीं होगा अगर आप यूज़ करोगे तो, बट मैं बोलूंगा नहीं कि यूज़ करो क्योंकि ये यूज़ करने लायक बे है नहीं। तो यस गाइस ये इसका राइट स्पिन मोड, मैं आपको लेफ्ट स्पिन मोड भी दिखा देता हूँ फटाक से, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा इस कि कैसा दिखता है ये लेफ्ट स्पिन में। और गाइस लेफ्ट स्पिन में यूज़ करने के लिए आपको इसका स्पिन रिवर्स करना पड़ेगा, उसके लिए आपको टूल यूज़ करना पड़ेगा। तो आप इसको राइट से लेफ्ट कर सकते हो ऐसे। तो गाइस हमने इसका स्पिन चेंज कर दिया है और ये राइट से आ गया है लेफ्ट स्पिन में, तो अब इस इसमें फिट हो जाएगा ये। तो यस गाइस ये लग गया है और ये कुछ लुक होता है इसका लेफ्ट स्पिन का। तो यस गाइस ऐसा दिखता है ये कुछ लेफ्ट स्पिन में, काफ़ी अच्छा दिखता है मेरे हिसाब से। तो यस गाइस काफ़ी अमेजिंग लुक आ रहा है। और चूंकि ये व्हाइट कलर का beyblade है तो बैटल वैटल मत करना वरना इसका कलर बहुत जल्दी गंदा होने वाला है। मैं तो बोलूँगा इसको प्लास्टिक रैप वगैरह में करके रखो। तो मैं अभी क्या करता हूँ, इसको फटाक से वापस राइट स्पिन में स्विच कर देता हूँ, क्योंकि वो जैसा ये दिखता है वैसा मुझे इसको देखने में ज़्यादा बेटर लगता है। तो यस गाइस मैं इसको यूज़ करना चाहूँगा राइट स्पिन में ही, तो इसको मैं वापस स्विच कर देता हूँ राइट स्पिन में फटाक से। और गाइस वही इसको राइट स्पिन में स्विच करने के लिए फिर से आप की टूल यूज़ करके इसका स्पिन ऐसे चेंज कर सकते हैं, आर्मर ऊपर से नीचे करके ऐसे डीबी को लगा सकते हैं गाइस, और ये हो जाएगा राइट स्पिन में। तो यस गाइस ऐसे असेंबल करके हो गया राइट स्पिन। तो यस गाइस ये था हमारा astral Hello Kitty. इसका पूरा नाम बनेगा guys Astral Hello Kitty over revolve dash zero. तो यस गाइस ये पूरा नाम है, काफी लंबा चौड़ा नाम है, लेकिन अभी क्या करते हैं फटाक से स्टेडियम लाते हैं, टेस्ट स्पिन करते हैं गाइस। बैटल वैटल नहीं करेंगे क्योंकि गाइस ये Beyblade बैटल के लिए नहीं बना है। और अगर आप इसे खरीद रहे हो तो आप इसे कलेक्शन पर्पस के लिए ही खरीदना, क्योंकि गाइस ये Beyblade काफी ज्यादा रेयर है और ये एक स्पेशल रिलीज है और आगे चल के बहुत ज्यादा रेयर होने वाला है। तो मैं बोलूंगा अगर आप ये खरीदते हो तो आप इसको इस्तेमाल मत करो, आपके पास ये ऑलरेडी है तो इसको यूज करो, ज्यादा बेटर रहेगा। तो यस गाइस ये कलेक्शन पर्पस आइटम है तो इसको बैटल करने को बोलना भी मत मेरे से कमेंट सेक्शन में। तो गाइस अभी क्या करते हैं फटाक से लाते हैं स्टेडियम, इसका एक टेस्ट स्पिन करते हैं। तो यस गाइस फटाक से लाते हैं स्टेडियम और करते हैं अभी के लिए इसका एक टेस्ट स्पिन।
तो गाइस अपना स्टेडियम आ गया है और माफ़ कीजिएगा थोड़ा आज फ्रेम छोटा है और कुछ इक्विपमेंट की कमी की वजह से फ्रेम छोटा हो गया, बट वो इंपॉर्टेंट बात नहीं। इंपॉर्टेंट बात है कि अपने पास है astral hello kitty और वो है लाल कलर का। ऐसा ही हमारा सब्सक्राइब बटन तो दबा देना फटाक से। ओके गाइस, तो अभी क्या करते हैं, फटाक से इसको एक टेस्ट पिन देते हैं और मुझे लगता है काफ़ी शानदार टेस्ट पिन होने वाला है। तो चलो बिना किसी देरी के करते हैं और टेस्ट पिन अच्छा लगे तो, तो दे देना इस वीडियो को लाइक। चलो गाइस करते हैं, लेट इट रिप। और गाइस ओवरऑल काफ़ी गजब का टेस्ट पिन है, मुझे तो मज़ा आ गया। और ज़्यादा कुछ वर्ड्स है नहीं मेरे पास सच बताऊं तो बोलने को। काफ़ी कूल लुकिंग Beyblade है, काफ़ी अच्छा कलर्स मिक्स होके आते हैं, तो कुछ कुछ स्पार्क इफेक्ट्स वाला फील दे रहा है। ये बोलो नैडो जब स्पिन करते हैं तो नैडो जैसा भी लग रहा है। और कुछ लोग इसे ओजी से भी कंपेयर कर सकते हैं क्योंकि ओजी के Beyblade से भी ऐसे उभर के कलर आते थे। स्टेमिना अच्छा है, Beyblade अच्छा है और ऑब्वियसली यार बैटल के लिए है नहीं तो स्टेमिना अच्छा हो ना उससे ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है, बट कलेक्शन के लिए गजब का गाइस, बहुत ज़्यादा सुंदर दिखने वाला ये Beyblade है और काफ़ी हद तक ओजी से इंस्पायर्ड ऐसा लग रहा है मेरे को। बट गाइस मुझे मज़ा आ गया। पार्ट्स अच्छे हैं बट ऑब्वियसली मैं इसे एक स्टॉक रखने वाला हूँ तो मैं इसके पार्ट्स को यूज़ नहीं करूँगा, इसको ऐसे ही रख दूँगा। तो यस गाइस मेरे हिसाब से ये Beyblade है गजब का। और अगर आप कलेक्टर हो, कलेक्शन करते हो तो ये Beyblade है आपके लिए। अगर बैटल पर्पज़ के लिए लेना चाहते हो गाइस तो स्प्रिगन ले लेना। और गाइस ये उन लोगों के लिए भी हो सकता है जिन्होंने स्प्रिगन सेट नहीं ले पाया था, क्योंकि स्प्रिगन सेट होता है कॉस्टली, तो उस केस में गाइस आप ये परचेस कर सकते हो, एस्ट्रल लेयर और डिस्क के साथ यूज कर सकते हो। तो यस गाइस जिन लोगों को astral spriggan नहीं मिला था क्योंकि ये सेट में आता है, काफ़ी कॉस्टली पड़ रहा था, उन लोगों के लिए ये अच्छा हो सकता है, तो वो लोग ले सकते हैं। अगर किसी को एस्ट्रल लेयर ही चाहिए कॉम्पिटिटिव पर्पज के लिए तो उनके लिए ये एक यूजफुल आइटम हो सकता है, बट मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि इसको बैटल के लिए यूज करो। तो यस गाइस आज के लिए इतना ही। अपने थॉट्स को बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और गाइस हम मिलेंगे आपसे फिर किसी वीडियो में फिर किसी दिन। तो गाइस तब तक के लिए स्टे सेफ और हैप्पी ब्लेडिंग।